भाई काश इस बंदे के चरण स्पोश कर सकता मैं यहां पर अगर देखो के तो गाइस क्या इसने पूरा बेस खोल के रख दिया मेरे लिए डिट बेस है यह और क्या लूट है यहां पर अब देखो मेरी तो भाई सच बता रहा हूं इस बेस ओ भाई hey guys welcome back to the channel और सबीक आप फिर से बहुत बहुत स्वागत एक और नय ओसम से धमा केदा clash of clans के एपिसोड में और आज आप लोग का फेवरेट चुमेशवरी सीरीज लेके वापस आ चुका हूं जो है overrest अब overrest का थोड़ा सा context दे दूँ आपको इसमें कर क्या रहे हम ल लाल टाउनल 11 पे हैं यह फाइनल वीडियो होने वाला है टाउनल 11 का नेक्स्ट वीडियो जब आएगा तब हम टाउनल 12 अप्ग्रेड लगा चुके होंगे यह सच बोल रहा हूं क्यूं कैसे करेंगे अभी थोड़ी देर में बताता हूं बट उससे पहले गाइस प्लीज प्लीज अगर आपको यinson पसंदित अगर आपको में पसंद थे अगर अपको मेरा काम पसंद दो प्लीज सब्स्क्राइब करें व्यडियो को लाईक किया करें और कुछ वी लायग परहएज करते हो कोई और को प्रीम प्रीस यहाइन हम प्रेम क controllers करें दो लिए जरूर यूर rewards आ रहे हैं लजीज rewards आ रहे हैं जिसका बहुत ही जादा important value रहेगा मेरे इस account के progress में बाद में आपको पता चल चुका होगा जब तक यह video जैसे मैंने बताया आएगा तब तक आपको पता चल चुका होगा अभी हम क्या करेंगे मैं आपको बता देता हूं देखो अभी हम जो farming करना बहुत जादा मुश्किल हो गया है चलिए कोई नहीं देखते हैं सबसे पहले जो चीज़े मैं बता रहा हूं आपको अपग्रेड करेंगे वह है gold storage क्यूंकि gold storage अपग्रेड नहीं करूंगा तो टाउन होल को अपग्रेड करने लायक मिरे पास gold ही नहीं होगा तो दो gold storage मैं अपग्रेड कर दिये दो करूंगा तीन नहीं करूंगा दो ही करूंगा दो से काम अपना बन जाएगा अब मिरे पास gold है तो इन gold से क्या करेंगे अलिक से storage को क्योंकि एक दूसरे के अच्छे हम साथी बनेंगे यह storage अपग्रेड करना बहुत important है अब देखो मिरे पा purchase करेंगे क्योंकि यह fast first water last हमारा जो है वो चीज़ बचा हुआ है जो हभी तक हमने purchase नहीं किया है traps में अगर जाओगे तो ट्रेड एक चीज़ बचा है 30 लाक यह इसका cost है मेरे पास अभी काफी कम gold बचा है एक काम करेंगे फटा-फट कुछ raids करेंगे और यह gold जो remaining gold इसको निकालेंगे भाई काश इस बंदे के चरण स्परश कर सकता मैं यहां पर अगर देखो कि तो guys क्या इसने पूरा base खोल के रख दिया मेरे लिए dead base है यह और क्या loot है यहां पर अब देखो मेरी तो भाई सच बता रहा हूं इस base ओ भाई ओ भाई मैंने क्या कर दिया यह base को क्लिक कर दिया मैंने नहीं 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 यह क्या कर दिया यार मैंने अब ऐसा base मेरे को काम मिलेगा यार यह तो solid popet हो यह कड गया पूरा अपना ओके सो फाइनली इस base पर attack करना पड़ेगा किस्मत खराब हो जब ज्यादा बोल बच्चन करने से यह होता है अगर मैं वहां पर attack कर ले था तो भाई क्या गोल और क्या लिक्जी सब कुछ था यहां पर तो भाई बहुत कम है मतलब दो-दो आफ यह LV के विजड लेकियर के इससे ज्याधा उमीद क्या एक रेक सकते हैं मोग अच्छी पतга है अच्छी बात चीबाए यह है कि मेरे पास एक ब्लिम फान अब ब्लिम के अंदर एक इलेक्ट्रो ड्रैगन है ताजा इलेक्ट्रो ड्रैगन शायद वो कुछ करे मेरे लिए लेट्सी किंग क्वीन और यहां पर हमने ड्रॉप कर दिया है वॉल ब्रेकर्स यहां पर ड्रॉप कर देंगे सब कुछ कोर में डाल रहा हूं इस आशा में कि कुछ हम ठीक ठाक कर लेंगे फ्रीज करते हैं इस चीज को रेज करेंगे इलेक्ट्रो ड्रैगन की ऊपर पूरा डिपेंड कर रहा है यह अटाक क्योंकि सीसी का जो इलेक्ट्रो ड्रैगन है वो अगर बेस को क्लियर कर सके तो कायद हो वरना मेरे को नहीं लगता कि बाकी इनके बस की बात है एक एक लेवल के पेका और एक लेवल के विजर्ड क्या ही कर सकते हैं पेका पहलो ही एक लेवल कभी काफी अच्छा पाफूल होता है बट आप पेका से तो कुछ उमीद महीं नहीं रखो यार ठीक है मेरा इल एक शॉट दे दे भाई मेरे को पता है एक शॉट ही काफी है ओए भाई चलो सही है अब मैं फिर से हील करूंगा इलेक्ट्र ड्राइगन को तो इस बेस पे तो हम 3 निकाल लेंगे और इसका रिजन यह है कि बेस तो एक तो यह मेरा लग रहा है कि भाई है मतलब यह भी लूट हमने यहां पर गेन किया बट जो लूट हमने गवाया था वहां पर बेस किप करके उसके बाद तो फ्रस्टेशन सी चा गई है एकदम अंदर जैसे सूख सा गया एकदम मतलब बहुत ही जात दुख और तकलीफ हुई मेरे को बट कोई नहीं ऐसे बेसे और मिल सकते है मैं कोशिश करूँगा कि कुछ करें हम इस बेस पर बहुत मुश्किल होने वाला है सबसे पहले ड्रॉप करेंगे एक आर्चर को यहां पर लेवल बन के आर्चर को विल्ट राट तोड़ने पर शायद एक गंटा लग जाए एक गंटा जाए जादा बोल दिया मैंने बट फ ब्रेकर के जिएका थोड़ी से और विजर्ट यहां पर ट्रॉप कर दिया मैंने गलती से किंग क्वीन वार्डन वार्डन का तो कोई असर होने वाला है नहीं ब्लिम को सेंड करेंगे यहां से भाई क्या डेमेज ले रहे हैं चलो ठीक है यहां पर यहां पर एक बेबी ड्र इल्ट्राइगैऑ करेगा पूरा टैक जो इल्लgil द्रैगन के बरो से छोड़ दिये के और यहां पर फ्रीज करेंगे समझ नहीं आ आ Dragon वहां पर एक और mine का शिकार होगया कोई नहीं अब हम करी कैसे दो विजर्ड पड़े हैं तो दो विजर्ड यहां पर डॉब करिगे मैं बेद्रम कराटर सब कुछ यहां पर स्पैम कर डालेंगे यहां पर एक रेज यही तो उसको ब्हुलijke क्या वापस लेके जाए तो उतना बुरा नहीं है 49 लेवल भी मेरा हो गया एक्सपी लेवल तो यह भी सही है यार बट अभी भी मैं काफी दूर हो अगर मैं बात करो तो अभी में को 10 लाग क्या आपस पास गोल चाहिए अगर में को टोनेडो और सॉरी सॉरी टोनेडो यह पुश पुश क्यों लगता है बस नेक्स्ट बटन में क्लिक नहीं हो जाना है जैसे हो यह था प्लैन है यह कि कुछ प्लैन नहीं है कुछ प्लैन नहीं है हम लोग उस साइड बहुत सारे डिफेंस है हमको डिफेंस पर ध्यान नहीं देना है हमको बस लूट पर ध्यान देना है यहां पर वाल ब्रेक कर यहां पर drop कर देंगे king queen warden सारे के सारे wizards यहां पर spam कर डालेंगे oh my god इसका eagle है क्या मैंने eagle नहीं देखा था चलो ठीक है eagle है तो है हम क्या ही करेंगे दो wizard और यहां पर कहां पर drop करूं समझ नहीं आ रहा इस चीज़ को यहां और इस चीज़ को इसके पीछे पॉफेक्ट अब यह जो combination है यह मेरे को जीता सकती है भाई अब अगर यह बेस से हम लूट नहीं निकाल पाए न तो भाई इससे जादा बूरा कुछ यहाल कमोन एलेक्ट्रड्रेगन यार कोर में आजा मेरे भाई यह संक्यू थैंक्यू एलेक्ट्रड्रगन थैंक्यू बस इतनी ओम माइगाड इसने चैंपियन के स्किन कीन है कीना है मैंने तो यह जादा ऐसा बोल दिया मैंने मतलब बंगॉली निकल गया था जादा एक्साइट्रड्रेगन में मुझ से बट सच बता रहा हूं मैं मेरे को देख इतना हैरानी हो रही है लेवल नाइन के किंग और इतना रस्ट बेश में भी कोई खरीता है भला चैंपियन किंग इससे अच्छह था दो सीजन का आराम से सीजन पास आ जाता है बादक कितना ज़्यादा यह बेस को कर सकता था ँपन लेकिया में तो कुछ तो दिया कुछ ना देने से तो कुछ देना बहतर है फिलाल मेरा जो इलेक्ट्रोड्राइगन वो काफी अच्छे हिल्थ में और यार कम ओन जितना भी कलेक्टर्स वगेरा आसपास दिख रहे सब को निचोड ले वाई एलेक्ट्रोड्राइगन तु मर मत बस बस मर मत और में को नहीं लग रहा कि इतनी जल्दी मरने वाला है काफी अच्छा तकड़ा हिस्ट पुष्ट इलेक्ट्राइगन दिख रहा है मेर सब्सक्राइगन कम ओन एक चेंड डैमेज मरने से पहले आखरी आखरी उमीद भी पानी फिर गए आखरी उमीद पर बट जीरो गोल्ड हमने कर दिया है जो कि बहुत बढ़िया क्योंकि हमें गोल्ड चाहिए काफी काफी सारा गोल चाहिए अभी अगर आप देखोगे तो म पंच लाग गोल्ड की कमी है पंच लाग काफी होते हैं और इस वाले वीडियो में इस से जयदा हम कुछ नहीं कर सकता क्यूंकि वा विडिए यह वाला वीडियो पता एक घंटे से जादा होगया मैं बना रहा हूं पार पांट में क्यूंकि कुझ भी करना बहुत जयाए collector कितना दिन 16 घंटा अप्ग्रेट पर लगा दिया और बहुत जल्द हमारे चीज़े हो जाएंगी और जैसे मैंने बताया क्लाइन गेम्स में जो आएगा ना मज़ा बहुत दिनों के बाद क्लाइन गेम्स के अच्छे रिवार्ट्स हमें मिलेंगे और 4000 पॉइंट करना इस वाले काउंट से ताकि मैं दोनों रिवार्ट्स लेए सकूं मतलब दो जो अच्छे रिवार्ट्स है तो गाइस वीडियो में इतना ही था है यह अपने वीडियो एंज्वार्ट्स अगर किया है तो प्लीज और प्लीज लाइक करें अपने कमेंट शेर कर है